नमस्कार साथियों एक बर फिर से आप सभी का स्वागत है इस्टुडेंट साइन्स क्लासेस में साथियों आज से क्लास नाइन्थ में एक्सराइस 2.5 स्टार्ट करने वाले ठीक और इसके पहले वाले जो वीडियो हैं 2.4 या 2.3 के पहले वाले वो सब आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनकी लिंक मिल जाएगी तो वहाँ पर आप चेक कर लीजिएगा तो 2.5 एक्सराइस है बिटा इसमें कॉस्टन नम्मर फस्ट मेदी देखें हम तो यहां लिखाए वो परियोक्त सर्वसमीकाओं को प्रियोब करके नमलगेत गुड़न फल ग्याद कीजिए यानि यहां पर आपको किसका यूज करना है सर्वसमीकाओं का तो यह प्रिस्नावली स्टार्ट करने से पहले बिटा कुछ महत्यकून सर्वसमीकाओं होती है जो आपको आनी चाहिए अन्य था यह एक्सराइज आपको समझ में नहीं आएगी ठीक है तो आएए आपन इन सर्वसमीकाओं को समझते हैं और सॉल्व करते हैं क्या पढ़ने वाले हैं अपन सबसे पहले सर्वसमीका हैं तो देखिए बिटा इन सर्वसमीकाओं को ध्यान से समझना है और देखना है पिछली क्लासों में कुछ सर्वसमीका हैं आप पहले से जानते होंगे जैसे कि पहले वाली सर्वसमीका है बहुत ही फैमस है और यह आनी चाहिए आपको आप देखो इन सर्वसमीकां को आप X, Y के फॉर्म में भी लख सकते हैं या A या B के form में लख सकते हैं यहाँ आपन A और B के form में लख रहे हैं ठीक है यदि कोई दो अलग-अलग रासियां हो A और B और उनका whole square लखा है तो इनका solution क्या आता है A square plus B square plus 2AB ठीक दूसरी सर्वसमी का यही सर्वसमी का यदि minus में हो A-B का whole square A-B का whole square क्या होता है A square plus B square यहाँ प्लस था अब यह minus वाली सर्वसमी का है तो यहाँ क्या जाएगा minus के 2AB ठीक है तीसरी सर्वसमी का यदि तीन रासियां हो A PLUS B PLUS C तीनों का यदि whole square हो तो A सर्वसमी का क्या होती है A square प्लस B square प्लस C square प्लस 2AB प्लस 2BC प्लस 2CA ठीक है यह तीसरी सर्व समीं का होगी चौती वाली सर्व समीं का A square माइनस B square अभी आपने देखा कि यहाँ whole square था परंती A square कहा है अंदर है यदि A square माइनस B square होई बहुत फेमास है यह आपको अच्छे से करना है तो एक bracket आपको प्लस का कर देना है और गुणा में दूसरा bracket कर देना है माइनस का A plus B और A minus B ठीक अब पांचमी सर्व समीं का पर आते हैं जो की सबसे महत्तुपून है और इसका यूट भी आपकी class में जादा है ध्यान से देखेंगे यदि मान के चलिए कोई मान X है यहाँ पर यह X के फॉर्म में लख दे रहा है X कोई 84 है और A कोई 84 है तो X plus A और दूसरा bracket है X plus B का यानि X 84 है पेटा तो X का मान यदि समान है और A और B यह मान कैसे रहेंगे? अलग अलग A का मान अलग रहेगा और B का मान अलग रहेगा और यह दोनों मान यदि गुणा मैं लखे हूँ तो इनकी सर्वे समीं का होती है X square plus A plus B इंटू में X प्लस में A B ठीक है? क्या करना है आपने? यह जो X का मान यदि 84 जो समान इसका वर्ग कर देना है X square और A और B को जोड़ देना है और X का गुणा कर देना है फिर और A और B का यहाँ पर आप कर देना है गुणा ठीक है? तो यह वाली सर्वे समीं का थोड़ी सी आपको नई समझ में आ रही होगी New है यह तो इसको अच्छे से कर लेना है क्योंकि इसका यूज 2.5 में बहुत है ठीक अब आते हैं छट्मी वाली सर्वे समीं का अभी तक अपनने square वाली सर्वे समीं का हैं पड़ी है अब आते हैं cube वाली घन वाली तो A प्लस B का whole cube तो A प्लस B का whole cube क्या होता है? A cube plus B cube plus 3A square B plus 3A B square ठीक इसी परकार माइनस वाली हो जाएगी तो A माइनस B का whole cube A माइनस B का whole cube तो A माइनस B का whole cube क्या होता है? A cube माइनस B cube माइनस 3A square B plus 3A B square ठीक यह हो गई माइनस वाली सर्वे समीं का अब आठ्वी नमबर सर्वे समीं का A cube माइनस B cube A cube माइनस B cube बराबर होता है A माइनस B एक बर आपको bracket में A माइनस B कर देना है ठीक फिर यहां अंदर आएगा दूसरी bracket में A square plus B square यहां माइनस का चनने है तो यहां आएगा plus का ठीक है? ठीक इसी प्रकार हो जाएगी आपकी A cube प्लस B cube की सर्वे समीं का ठीक यहां माइनस था तो यहां माइनस आएगा यहां है plus तो यहां पर भी क्या आएगा plus परंतु यहां अंदर क्या होगा? प्लस का चनन है तो यहां आजाएगा माइनस का चन ठीक है? तो यह रही है अपनी नॉमी नंबर सर्वे समीं का अब दस्मी नंबर सर्वे समीं का यह महत्तपून रहेगी A cube plus B cube plus C cube minus 3ABC कुछ rarely question में आपको यह सर्वे समीं का यूज़ करनी पड़ेगी तो इसको देखेंगे आप तो यह सर्वे समीं का में क्या करना है आपको A plus B plus C तीनों का एक bracket बना देना ही होगा दूसरा bracket बन जाएगा A square plus B square plus C square minus AB minus BC और minus के CA यह आपको कर देना है इस सर्वे समीं का का यूज़ कॉस्टन में होगा ठीक है? और 11 नमबर सर्वे समीं का हाला की यही है लेगे इसमें थोड़ा ससोधार यह हो जाएगा कुछ कॉस्टन में अपनको कंडिशन लगानी पड़ेगी यदि A plus B plus C बरावर क्या हो? 0 आपको प्रस्न में A plus B plus C का मान क्या दिया जाएगा? 0 और यदि हम क्या रहेगा? AQ plus BQ plus CQ minus 3ABC बरावर यदि आप A plus B plus C का मन क्या रखेंगे? 0 रखेंगे 0 रखेंगे तो 0 का गुणा हो जाएगा इन सभी मानों में है ना? इन सभी मानों को आप तो 0 का गुणा दिखेंगे आप AQ plus BQ plus CQ minus 3ABC 0 का गुणा जब इन सभी मानों में होगा तो क्या आएगा यहाँ पर? 0 आएगा? तब हम क्या क्या कर सकते यहाँ पर? AQ plus BQ plus CQ बरावर इस minus 3ABC करेंगे हम पक्छांतर कर देंगे तो plus क्या आजाएगे? 3A into B into C तो यह आपकी क्या बन जाएगी? शर्वसमीका ठीक है बेटा? तो इस परकार से इन 11 सर्वसमीकाओं का आपको प्रियोग करना सीखना है इन सभी सर्वसमीकाओं का आप इसके इसाउट ले ली जिएगा यह सर्वसमीकाओं बहुत ही महत्पून है आगे वाली क्लासस में आपको बहुत काम में आएगी इसलिए इनको अच्छे से सीख लेना है और याद कर लेना है ठीक है बेटा? अब इन सभी सर्वसमीकाओं का यूज करके अपन 2.5 एक्सराइज स्टार्ट करते हैं ठीक है? आते हैं हम 2.5 पर 2.5 एक्सराइज 2.5 एक्सराइज में कॉस्टन नम्मर फस्ट में बूला गया है और परियोगत सर्वसमीकाओं को प्रियोग करके निमनलेखित गुणानफल ज्याद कीशे यहाँ पर बेटा आपको गुणानफल में गुणा तो करना है परन्तु सर्वसमीकाओं का प्रियोग करके करना है यानि आपको सर्वसमीकाओं का यूज करके ही इनका गुणा करना है डारेट गुणा नहीं करना है तो जैसे की कॉस्टन नम्मर फस्ट आपने देखा इसमें हमने लिखाए दिया गया है x plus 4 into x plus 10 इन दो संख्याओं का आपको क्या करना है यहाँ पर गुणा तो गुणा करना है सर्वसमीकाओं का प्रियोग करके यदि आपने सर्वसमीकाओं देखी है जिटा तो यहाँ आप देख सकते हैं कौन सी सर्वसमीका लग रही है यहाँ क्या लखाए x plus 4 into में x plus 10 ठीक तो x वाला x वाली सर्वसमीका कौन सी है अपनी यह वाली पांच भी नम्मद सर्वसमीकाओं देखेंगे आप तो यह सर्वसमीका यहाँ पर लागू हो जाएगी हो जाएगी कि नहीं तो यह सर्वसमीका यहाँ पर हम लख देते हैं अच्छे से हम लखेंगे चू की तो सर्वसमीका क्या थी x plus a into x plus b देखो a और b हमने बूला था ना यह a और b के मान कैसे change है तो सर्वसमीका क्या होती एक बार आपको x का square कर देना है फिर एक बार a plus b into x कर देना है a और b को जोड़ देना है फिर अंत में क्या करना है आपको a और b का गुणा कर देना है ठीके तो यह सर्वसमीका लागू हो जाएगी यदि आप ध्यान से देखें बिटा तो यह वाले मान और इन वाले मानों के यदि आप तुलना करें तो x यहां है x यहां है x यहां और x यहां देखो दोनों मान गुणा में है यहां पर भी गुणा में है a का मान हो जाएगा 4 और b का मान आ जाएगा 10 तो ये बाला मान इसको satisfy कर रहा है यानि इसके जगाए पर अब हम ये लिख सकते हैं है ना तो क्या हैगा x square x का square कर देना है plus a plus b a का मान है 4 b का मान है 10 तो आपको a का मान 4 रख देना है और b का मान 10 रख देना है into में क्या कर देना है x ये किया फिर plus a into b यानि a और b का गुणा करना है मतलब 4 into 10 ठीक है फिर और आँगी solve कर देना है x square रहेगा plus 4 और 10 को आप जोड़ दीजे तो कितना आएगा 14 into में क्या है x plus 4 into 10 क्या आएगा 14 तो ये रहा भीटा आपका answer ठीक तो आपने इन दो ब्रैकेट का गुणा सर्वसमी का के प्रियोग से ये कर दिया तो बहुत ही आसान है लेकिन आपको इस सर्वसमी का याद हो तब आसान है ठीक इसी प्रकार से अपना question नम्म सेकेन ठीक question नम्म सेकेन में अपने लिखा है दिया गया है आपको x plus 10 into x minus 10 तो यहाँ पर भी बेटा यही सर्वसमी का लग जाएगी ये सर्वसमी का बेटा हम फिर से लिख दे रहे है तो सर्वसमी का क्या है अपनी जिसमें x ये मान जिसम हो बराबर x plus a into x minus यहाँ क्या जाएगा b तो b का मान यहाँ पर आपको कैसा कर देना है रणात्मक सर्वसमी का यही लाग जाएगी तो सर्वसमी का क्या बन जाएगी अपनी x square plus a रहेगा बस b का मान यहाँ क्या कर देना है रणात्मक तो a minus क्या हो जाएगा यहाँ पर b into में क्या हैगा x plus में क्या रहेगा a into b यह आपको एक काम करना है सर्वसमी का जैसे हमने लेखी थी वैसे लिख देना है बस यहाँ क्या करना है b का मान आप रणात्मक ले लेंगी तो बात बराबर हो जाएगी तो यह सर्वसमी का आपने लिखी फिर इसका हम यूज करते हैं तो देखो यहाँ हम तुलना करें तो x plus a की तुलना होगी x plus 8 से मतलब a का मान कितना है यहाँ पर 8 यह लिखा हमने a का मान होगया 8 ठीक x की जगह पर x है यहाँ पर और b का मान अब क्या हो जाएगा minus के 10 b का मान क्या जाएगा minus के 10 तो यह इसको satisfy कर रहा है यान इसके जगह पर अब हम यह लिखेंगे तो क्या हैगा x स्केर मतलब x का स्केर यह लिखा plus bracket में a plus b a का मान कितना है यहाँ पर a का मान है 8 तो a का मान हमने 8 लिखा ठीक है फिर plus में क्या लिखा है b b का मान क्या है यहाँ पर minus 10 तो plus minus का minus के 10 into में क्या आएगा x plus a into b तो a का मान है 8 और b का मान है minus के 10 इसको और अच्छे से solve कर देंगे आप x स्केर रहेगा ठीक है 8 में से 10 जाएंगे तेहाँ पर क्या बचेगा minus के 2 क्या बचेगे minus के 2 into में x और plus 8 का minus 10 में गुणा होगा तो क्या आएगा minus के 10 फिर इसको और अच्छे से लेख दीजिए आप तो क्या आएगा x स्केर plus minus का minus के 2x plus minus का minus यानि minus के 10 यह रहा आपका आंसर ठीक है बिटा तो इस प्रकार से आपको यह कॉस्टन सॉल्व कर लेना है अब हमाँ आथे कॉस्टन नमर फस्ट का थर्ड ठीक है यह रहा यह आपको दिया गया है तो यहाँ पर यह कौन सी सर्वसमींका लागू हो जाएगी यहाँ पर होगी अपनी सर्वसमींका आपने देखा होगा यूकि हमने सर्वसमींका में लखा था अब यहाँ ध्यान से देखें यह आगी वाला मान कैसा है एक जैसा है आगी वाला मान कैसा है एक जैसा यानि तुरंत आपको दमाग में लाना है कि x प्लस a क्योंकि ये वाला मान चेंज है है ना x प्लस a into x प्लस b कर देना है ठीक है यहाँ b का मान minus 5 ले लेंगे तो बात तो वही हो जाएगी तो इसका सर्वसमी का मान क्या होता है x स्केर प्लस एक बार a प्लस b जोड देना है into x कर देना और एक बार a और b का क्या कर देना है गुणा ठीक है यहाँ हम तुलना करें बिटा x का मान समान होना चेंगे जोकी है x का मान अब x की जगए दोनों जगए क्या है 3x x की जगए पर हम लेखेंगे अब 3x a का मान क्या लेखेंगे अब हम 4 ठीक है और B का मान क्या लेखेंगे अब यहां पर माइनस की 5 बस तो यहां यह वाला मान इसको सैटिस्फाई कर रहा है यानि इसके जगाए पर अब हम यह लेखेंगे तो क्या आएगा एकस स्क्वेर, एकस स्क्वेर मतलब 3X का स्क्वेर आजाएगा ठीक है प्लस A प्लस B यानि की A का मान है 4 प्लस B का मान क्या है आपर माइनस की 5 तो माइनस की 5 इंटू में क्या लखा आपने है एकस ठीक है फिर प्लस A इंटू भी तो A का मान है 4 बी का मान है माइनस की 5 इसको स तो 3x का whole square है नहीं कि 3x को दो बार गुणा में लिखना है तो क्या आएगा 9x square ठीक plus 4 रहेगा plus minus का minus के 5x ठीक है plus 4 into minus 5 क्या आएगा minus के 20 इसको और अच्छी से solve करके लिख देंगे तो क्या आएगा 9x square 4 minus 5 क्या आएगा minus की 1 और minus की 1 का इस plus में गुणा होगा तो क्या हूए और minus की x ठीके और plus minus के कन्यों कि माइनस को ठीक है पिटा it SORRY X का मानि यहां पर हमने क्या लेखना था 3 एक आफ करिएगा एक्स का मान यहां हम क्या लेखेंगे 3x तो यहां क्या जाएगा 4-5 क्या एगा माइनस 1 माइनस 1 का 3x में बुना होगा तो माइनस की 3x आएगा यहां पर ठीक है माइनस की 20 बागी सब सही है तो इस प्रकार से question number first अपना अभी नहीं अभी तो और भी question है question number first का है 4 यह बाला परस्त ठीक है यह आपको दिया गया है इसको अब आपको क्या करना है सर्वसमिगा का प्रियूब करके solve करना है ठीक है तो यहां आप देखेंगे कि एक bracket plus का देख रहा है और एक bracket काई का देख रहा है आपको माइनस का देख रहा है कि नहीं और दोनों मान कैसे लगबग समान है इसलिए यहां एक सर्वसमिगा को त्रंद याद आने चाहिए एक bracket यदी plus का और दूसरा bracket यदी माइनस का हो और गुणा में हो तो वह सर्वसमिगा क्या होती है a square माइनस b square यहां देखेंगे आप a की जगाए पर है by square और b का मान है 3 by 2 a का मान by square और b का मान 3 by 2 यानि यह वाली सर्वसमिग का यहां लागू होती है बस यहां a का मान रहेगा by square और b का मान क्या हो जाएगा 3 by 2 यदि यह इसको satisfy कर रहा है किसके जगाए पर यह आएगा यानि अब हम क्या लखेंगे a square तो a का मान क्या है by square पहले से परंदू square यहां लखा है तो क्या आएगा whole square माइनस b का मान क्या है यहां पर 3 by 2 यह लखा हमने 3 by 2 और इसका क्या कर देना है यहां पर square ठीक है अब इसको solve करेंगे तो घातों का अपस में क्या हो जाएगा गुणा तो by power कितनी आ जाएगी यहां पर 4 माइनस 3 by 2 का दो बार गुणा करेंगे तो कितना है गा 9 by 4 ठीक तो यह हो गया अपना question number first का 4 ठीक इसी प्रकार से अंत्यम प्रस्न है पांच प्रस्न है यहां देखेंगे आप 3 minus 2x into 3 plus 2x तो जब भी आपको दो bracket देखें गुणा में एक bracket minus का और एक bracket plus का तो यही वाली सर्बसमी का फिर से लगा सकते हैं अब कौनसी a minus b into a plus b यदी हो बस bracket आँए पीछे हो गए यहां पर तो क्या होती ही वो सर्बसमी का a square minus b square तो a का मान यहां पर है 3 यहां पर भी a का मान क्या है 3 b का मान यहां 2x और यहां पर b का मान क्या है 2x यह वाला मान इसको satisfy कर रहा है तो इसके जगाए पर अब आप यह लेख सकते हैं तो क्या लेखेंगे a square a का मान क्या है यहां पर 3 a square मतलब क्या जाएगा minus b square तो b के जगाए पर क्या है यहां पर 2x तो 2x का क्या जाएगा यहां पर square फिर इसको आप solve करेंगे तो 3 का square क्या हैगा 9 minus 2x को दो बार गोड़ा में लिखेंगे तो क्या हैगा 4x square यह आपने क्या कर दिया इनका गोड़ा ठीक तो इस परकार से question number first के पांचों प्रस्ने समाप्त होते हैं अब हम आते हैं question number second पर question number second में बूला गया है सीधे गुड़ा किये बिना ने में लेखत गुणफलनों के मान गयाद किजी आपको सीधा गुणा इनका नहीं करना है आपको गुणफल तो गयाद करना है परन्दु सरवसमीकाओं का प्रियोग करके डारेक्ट गुणा नहीं करना तो यह तीन प्रस्न है बिटापन सर्वसमी काओं के प्रियोक से ही सॉल्व करेंगे ठीक है तो यहां आपको क्या करना है थोड़ा सा दमाख लगाना है कि 103 जो है वो एक सरलसी संख्या के पास में किस के पास में तो हमने का 100 के पास में तो 103 को क्या लख सकते हम 100 해 3 यह तो लेखी सकते है थीक है 100 प्लस 3 तो यह 103 आएगा फिर बीच में गणा का चंण है यह लगाए अब 107 को हम क्या लेख सकते हैं 100 प्लस में 7 ठीक हमने 103 को क्या लेखा 100 प्लस 3 और 107 को क्या लेखा 100 प्लस 7 और यह इसलिए लेखा है हमने क्योंकि यहां लग जाएगी अब बेटा सर्वसमी का वो सर्वसमी का क्या है आपको समझ में आ रहा है कि यह दोनों मान कैसे एक जैसे हो अब यदि दें दोनों मान एक जैसे हो तो फिर तुरंत दमाग में लाना है कि एक मान समान है परंतु यह दोनों मान अलग अलग है तो सर्वसमी का कौन सी लगेगी x प्लस a इंटू x प्लस b यह वाली सर्वसमी का लग जाएगी क्योंकि x का मान 100, x का मान 100, a का मान 3, और B का मान क्या है 7 जब भी ये दोनों मान इस टाइप से लिखे हो तो सरवसमी का क्या होती है X स्क्यार प्लस A प्लस B इंटू में X प्लस में क्या होता है A इंटू B ये होती है सरवसमी का ठीक यहां आप देख पा रहे हैं X का मान क्या है पेटा 100, A का मान क्या है 3, X का मान क्या है 100, B का मान क्या है 7, तो ये वाली सर्वसमिंक इसको satisfy कर रही है, यानि इसके जगह पर अब हम ये लिखेंगे, तो क्या है एगा X स्केर मतलब 100 का स्केर ये लिखा, प्लस, A प्लस B, यानि की, A का मान क्या है आपर 3, और B का मान क्या है आपर 7, इंटू में क्या लिखा है, X, X means 100, प्लस, A इंटू B, A इंटू B मतलब क्या हो जाएगा, 3 इंटू 7, इसको solve कर देना है, 100 का स्केर नहीं, 100 को दो बार गुणा में लिखना है, तो कितने 0 आ जाए जाएंगे, 4, 3, 4, ठीक, प्लस, 3 प्लस 7 कितना होता है, 10, इंटू में क्या हैगा, 100, प्लस, 7 का, 3 में गुणा होगा, तो क्या हैगा, 21, फिर, 1, 2, 3, 4 दिना है, 10 का इस 100 में गुणा होगा, तो कितना हैगा, 1, 2, 3, सूनना आ जाएगी, प्लस में कितना चलना है 21, अब तीनों को जोड़ दीजिए, तो यहां पर क्या जाएगा, 11, 0, 21, ठीक है, यह इस परकार से आपका क्या आगया आंसर, तो आपने देखिए, गुणा किये बिना ही आपने इसका आंसर निकाल लिया, सर्वसमिकाओं की प्रयोग से, ठीक है ठीक है, यैसे इसमें दिया गया है आपको, कितना दिया गया है, 95 into 97, ठीक है, तो डायरेक्ट गुणा नहीं करना है, आपको सर्वसमिकाओं का प्रयोग करके इसका गुणा करना है, तो यहां पर आप देखेंगी, 95 को आप क्या लख सकते हैं, 95 किसके पास में हैं, इसको हम लख सकते हैं, 90 प्लस में 5, ठीक है, into के नीचे into लखेंगे, और 96 को हम क्या लख सकते हैं, 90 प्लस में 6, ठीक, यह से लखा है हमने, क्योंकि यहां लख जाएगी, अब सर्वसमिका यह देखो, यह दोनों मान समान है, पर हम तो यह दोनों मान आ समान है, यानि कौन से सर्वस B, बरावर क्या होता है, X का स्केर हो जाता है, एक बार A प्लस B का योग हो जाता है, गुणा में X आता है, फिर A into B आ जाता है, ठीक है, यह सर्वसमिका अपन प्रियोग कर चुके हैं अगी, अब यहां देखेंगे आप, कि यह आंगे वाले मान कैसे होते हैं, समान जोकी है यहां पर, यानि X का मान क्या है, यहां पर दोनों जगए 90, A का मान कितना है 5, और B का मान कितना है 6, यह इसको सैटिस्फाइ कर रहा है, तो इसके जगए पर आप यह लिखेंगे, तो क्या हैगा, X स्केर मतलब 90 का स्केर, प्लस A प्लस B, तो A का मान है 5, B का मान है 6, A into B मतलब 5 into 6 इसको solve करेंगे आप 90 को दू बार गुणा में लिखेंगे तो कितना आएगा 180 प्लस 5 अच्छे को जोड़ेंगे तो 5 अच्छे 11 गुणा में कितने आएगे 90 प्लस 56 का 30 फिर और solve करेंगे इसके आँगे 180 रहेंगे जो किते हो प्लस 11 का 90 में गुणा होगा तो 990 प्लस में कितना आएगा 30 फिर इन सभी को आप जोड़ेंगे इन सभी को जोड़ेंगे तो कितना आएगा 9120 ठीक ये रहा बिटा आप cancer तो आपने बगेर गुणा किये इनको आपने solve कर लिये ठीक है इस परकार से अब हम आते है question number third यहां देखेंगे आप 104 लिखा है यहां पर 104 को आप क्या लिख सकते है solve करने के हिसाब से 104 को आपने लिख सकते है 100 प्लस में 4 into 96 को क्या लिख सकते है 100 माइनस में 4 लिख सकते है कि नहीं तो आपने यहां देखा कि दोनों ब्रैकेट लगबख समान है बस यह फर्क है कि एक ब्रैकेट प्लस का हो गया और एक ब्रैकेट माइनस का यानि यहां पर कौन सी सर्वसमी का लगेगी अपनी यहां लग जाएगी आपकी a प्लस b into ब्रैकेट प्लस का एक ब्रैकेट माइनस का यह ना और एक जैसे होने जाएगा यहां लखाए प्लस b फिर लखाए माइनस भी यानि 100 प्लस मैं 4 लखें और 100 माइनस के 4 लखें दोनों बुणा में तो यह इसको satisfy कर रहे है मैं यानि इसके जिगा पर अप यह आएगा यह आएगा मतलब 5 100 6 2 पर गुणा में लिखेंगे तो 45 16 जाएंगे माइनस में कितना आएगा 16 फिर यहाँ पर इनको घटा देंगे तो कितना आएगा 9,984 इस प्रकार से आपका आंसर आ गया ठीक है बिटा यह परिच्छा की द्रस्टी से महत्तुकूल प्रस्ण है इस प्रकार से question से किन समाथ होता है अब हम आते है question number third बर पर तो question number third में बूला गया है वो परियोक्त सर्वस्वमी का हैं प्रियोक करके निनलिखित का गुड़नखन गयाद कीजिए यानि जो सर्वस्वमी का है भी हमने आपको पढ़ाई है उनका प्रियोक करना है और इनके इन समी करनों के आपको क्या याद करना है गुड़नखन मतलब इनके factor अर्थात इनको गुड़ा में लिखना है ठीक है तो इन समी करनों को गुड़नखन में कैसे convert करेंगे ध्यान से देखेंगे विटाओ यदि इन प्रसनों को हम ध्यान से देखें तो यह पहला समी करन जो आपको दिया ग करना है तो यहां सर्वसमीन का हैं बनाएंगे अपन और इनका गुणनखन गयाद करेंगे ठीक है तो यहां पर हम 9x2 को क्या लिख सकते हैं विटा 3x का whole square तो लिखी सकते हैं ठीक है प्लस 6xy को हम क्या लिख सकते हैं 2 into 3x into y क्या यह लिख सकते हैं यदि इनका हम तीनों का गुणा करें तो हमें यही मिलेगा यह क्यों लिख रहे हैं अब भी बता रहे हैं आपको y square को हम y square ही लिखा रहे हैं यह लिखने का उदेश यही था बेटा क्योंकि यहां यह बन रही है सरवसमी का a square plus 2ab plus b square यह वाली सरवसमी का तो भी पड़े ही था यह वाली सरवसमी का क्या होती है a plus b का whole square यह लिखने का उदेश था क्योंकि देखो a की जगह पर 3x आ जाएगा 2 की जगह पर 2 है यहां पर a का मान देखो 3x satisfy कर रहा है यहां पर b का मान क्या जाएगा by b का square क्या होगा by square यानि यह वाला पूरा का पूरा मान लिखा है तो इसके जगह पर अब हम यह लिख माएंगे तो क्या जाएगा a का मान तो a की जगह पर क्या है 3x यह लिखा हमने 3x plus की नीचे plus लिखा फिर क्या लिखा है b b का मान क्या है यहां पर by और यहां क्या है पूर a का whole square तो हमने क् गुणा में लिखना है यहाँ पर यहाँ दो की घाथ है इसक prospective तरी एकस प्लस बाय एक बार और राँ प्लस बाय एक बार तो गुणा में लिख दिया हमने इस परकार से समीकान का क्या हो गया यह गुणा ठीक आपको इन सर्व समीकालों का प्रियोब करके इस परकार से गुणंखन ग्याद कर लेना है ठीक इसी परकार से अंगला परसन है बिटा देखिएगा ये दिया गया है आपको समीकरण और इस समीकरण का आपको गुणंखन ग्याद करना है जैसा कि आप भी ये परसने किया है वैसे ही करना है क्या करेंगे आ 4y² को क्या लख सकते हैं विटा 2y² लख सकते हैं माइनस माइनस है तो माइनस 4y को क्या लखेंगे 2 into 2y into में हम कुछ नहीं मतलब बन कर दे रहे हैं प्लस इस बन को हम बन का स्केर तो लखी सकते हैं ये लखने का अफ़देश ही था विटा क्योंकि एक सर्वसमी का होती है a²-2ab प्लस b² बराबर a-b का whole square इस सर्वसमी का तो अभी पढ़ा हैं आपको क्योंकि a का सकेर मतलब देखो 2y का सकेर है नहीं a का मान क्या हो गया 2by माइनस के नीचे माइनस फिर लखाए 2 तो 2 के नीचे 2 है a into b मतलब 2by into और b का मान क्या हो गया बन यदि इसको हम गुणा करेंगे तो हमें यही तो मिलेगा प्लस b का सकेर मतलब बन का सकेर यानि ये वाला सभी मान सभी मान सैटिसफाई कर रहा है इसको तो इसके जगह पर अब हम ये लिख पाएंगे यानि क्या आएगा a का मान तो a का मान कितना है यहां पर 2by ये लिखा माइनस के नीचे माइनस लिखा फिर b b की जगह पर क्या है यहां पर बन ये लिखा और पूरे का whole square तो ये लगा है whole square गुड़न खंड गयात करना है यानि गुड़ा में लिखना है तो इसको हम क्या लख सकते हैं 2by माइनस बन 2 की घात है तो इसको आप 2 बार गुड़ा में लिख दीजिए इस परकार से आपको क्या मिल जाएंगे समीकरण के गुड़न खंड ठीक है बिटा अब कॉस्टन नम्मर थर्ड का अंत्यम परस ये रहा तो इस समीकरण के आपको गुड़न खंड गयात करना है तो ये बहुत ही आसान सा है कैसे x square को x square ही लिखा रहने दीजिए माइनस इस by square upon में 100 को हम लिख सकते हैं बिटा by upon में 10 का whole square ये लिख सकते हैं ये लिखने का अदेश ये है क्योंकि यहां आपको देख रहा है कि एक सर्वसमीकर लग जाएगी कौनसी a square minus b square इस सर्वसमीकर क्या होती है एक bracket plus का कर देना और एक bracket minus का कर देना वो भी गुड़ा में क्योंकि a का मान हो जाएगा x और b का मान हो जाएगा by upon में 10 दोनों पर square लगा है बीच में minus का चिन है तो ये इसको जब satisfy कर रहा है तो इसके जगे पर अब हम ये लिख वाएगे तो a का मान क्या है यहां पर x तो क्या आएगा x plus b का मान क्या है by upon में 10 ये लिखा ठीक और यही एक बार bracket plus का है और यही एक bracket minus का कर देना है तो ये बन गया plus का और ये bracket कर दिया अब हमने minus का ठीक तो इस परकार से हमें क्या में लिगा है इसका ये गुड़नकन तो a square minus b square ये सर्वसमी का लग जाएगी एक bracket plus का एक bracket minus का एक bracket plus का और एक bracket minus का ठीक है बिटा तो इस परकार से question number थर्ड तक अपने सभी ब्रस्न समाप्त होते है ठीक तो इस वीडियो में बिटा हम आपको question number थर्ड तक ही बता रहे क्योंकि बड़ी exercise है इस कारण से question number 4 से आपको अंगले वाली वीडियो में बताएंगी ठीक है तो मिलते हैं बेटा next वीडियो में तब तक के लिए धन्नवाद थैंक यू